हेलो फ्रेंड्स, हाल ही के कुछ सालों में साउथ सिनेमा बहुत तेजी से ओवर कर आया है और इसकी बड़ी बज़े साउथ की प्रतिवा साली एक्टर और एक्ट्रिस रहे है साउथ की अब नेत्रियों ने हाल ही में पूरे भारत में करोडों फैन फॉलोईंग कमाई है आप साउथ फिल्में देखते हैं तो आप इन कलाकारों के टेलेंट से तो अच्छी तरह वाकिफ होंगे लेकिन आप इनकी परस्नल लाइफ के बारे में सब कुछ नहीं जानते होंगे तो इसलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे साउथ की पंदर एक्ट्रिस के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में जिनें वो अपने लिए चुन चुकी हैं वीडियो आगे बढ़ाने से पहले जान लीजिए मेरा नाम है अभिशेख और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है इसलिए एंट तक जरू देखें नमबर 15 इलियाना डिक्रूज इलियाना साउथ सिनेमा के अलावा हिंदी सिनेमा में भी एक जानी मानी एक्टर्स है इलियाना 34 साल की है जिनका जन मुंबई में हुआ था लंबे समय तक इलियाना के बॉइफ्रेंड और अस्टेलियोन फोटोग्राफर एंड्रियू नीबॉन रहे और खबरें ये भी रही कि दोनों ने सीक्रेटली साधी कर ली है लेकिन इलियाना ने साधी से साप मना कर दिया था इन दोनों का रिस्ता जग जाहिर था लेकिन साल 2010 में अपना फिल्मी करियर सुरू किया था जिसके बाद उन्होंने कई सुपर हिट फिल्में दी सामन्था की उम्र 34 साल है उनका जन मद्रास में हुआ था जो अब चेन नहीं हो चुका है अपने पहले मूवी के एक्टर नागा चेतन्य के साथ सामन्था रिलेसंसिप मे आ गई थी काफी लंबे रिलेशन के बाद अक्टूबर 2017 को इन दोनोंने साधी कर ली लेकिन ये रिस्ता साधी के बाद ज्यादा नहीं चल सका और साल 2021 में दोनों का तलाक हो गया इनके तलाक की असली वज़य क्या रही ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है काजल अगरवाल 36 वर्षी एक जानी मानी हिंदू, तमिल और तेलगू एक्ट्रिस हैं काजल का जन मुंबई में हुआ था उन्होंने अपना करियर बॉलिवोर्ट से सुरू किया था पर बाद में वो साध में ज़्यादा पसंद की गई काजल ने अक्टूबर 2020 में मुंबई के एक बिजनेसमेन गौतम किछलू से साधी कर ली, ये दोनों लंबे अर्शे से एक दूसरे को डेट कर रहे थे और अब ये दोनों हस्बेंट वाइप हो चुके हैं दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, हम आगे भी ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे नमर्टा का जन मुंबई में हुआ था, अब ये उनकी उमर 49 येर्स है नमर्टा के हजबेंट साउथ के प्रसिद एक्टर महिस बाबू हैं जिनसे उन्होंने साल 2005 में साधी की थी नमर्टा साल 1993 की मिस इंडिया रही और इनका फिल्मी करियर साल 1999 से शुरू हुआ था उन्होंने हिंदी सिनेमा और साउथ सिनेमा दोनों में ही काम किया साल 2000 में वामसी मूवी के स्यूटिंग के सेट पर मिले महिस और नमर्टा को एक दूसरे से प्यार हो गया चार-पाँच साल तक एक दूसरे को डेट करने के बाद इन दोनोंने साधी कर ली महिस और नमरता के दो बच्चे हैं बेटे का नाम गौतम है और बेटी का नाम सितारा है स्रिया सरन भटनागर एक तेलगू तमिल और हिंदी एक्ट्रिस है स्रिया की उम्र 49 साल है उनका जन्म हरिद्द्वार उत्तराखंड में हुआ था स्रिया साल 2007 की हायेस्ट ग्रोसिंग तमिल फिल्म सिवाजी की मुख एक्ट्रिस थी साथी उन्होंने और भी कई फिल्में जैसे कंथस्वामी, देवदासू, द्रस्यम में काम किया है स्रिया ने 12 मार्च 2018 को रसियन टेनिस प्लेयर एंडू कोसिप से साधी कर ली उनकी साधी उनके सभी फैंस के लिए बहुत सर्प्राइजिंग रही नमबर 10 आसिन आसिन ने साथ में तो बहुत सी हिट फिल्मों में काम किया ही है साथी उन्होंने बॉलिवूड में भी गजनी, रेडी और हाउसफुल जैसी ब्लॉकवस्टर फिल्में दी है आसिन 36 बर्षी एक्ट्रेस हैं जिनका जन्म कोच्ची केरला में हुआ था आसिन ने जन्वरी 2016 में माइक्रो मैक्स को फाउंडर राहुल सर्मा से साधी कर ली और उन दोनों की एक बेटी भी हैं जिनका नाम आरेन है आसिन ने साधी के बाद फिल्मों में काम करना बंद कर दिया कृती ने ब्रूस ली, साधी में जरूर आना, गुगली, चिरू जैसी और भी कई सुपर हिट मुवी दी है कृती 30 बर्षी एक्ट्रेस हैं जिनका जन्म निउडेली में हुआ था कृती खरबंडा लंबे समय से बॉलिवोड एक्टर पुलकिट समराट के सार रिलेशनसिप में हैं इन दोनों के इस रिष्टे की सुरुगाद बॉलिवोड फिल्म वीरेदी बैडिंग के सैट से हुई थी और दोनों ने एक इंटर्विव में ये एनाउंस किया कि वो दोनों गल्फरेंड वॉइफरेंड हैं जोतिका 43 वर्षी एक्ट्रिस हैं उनका जन्मुंबई महराष्ट में हुआ था जोतिका की फर्ष्ट मुवी बॉलिवोड फिल्म डोली सजा के रखना थी हिंदी सिनेमा से ज्यादा जोतिका को साउथ सिनेमा में पसंद किया गया 11 सितंबर 2006 को जोतिका ने साउथ के ही जाने माने एक्टर सूरिया से साधी कर ली सूरिया और जोतिका की दो बच्चे भी हैं जिन में एक बेटा है देव और बेटी का नाम है दिया नमबर 7. किरती सुरेश साथ में या कहें पूरे इंडिया में किरती की एक अलग ही पहचान है वो ऐसी एक्ट्रिस हैं जो फिल्मों में या सोसल मीडिया पर कहीं भी नूडिटी या बल्गरिटी को बड़ावा नहीं देती हैं कीर्ती 28 वर्षिय एक्ट्रिस हैं जिनका जन चिन्ड़ी में हुआ था कीर्ती गीता अंजली, रिंग मास्टर, महन्ती जैसी कई बड़ी फिल्मों में नजर आ चुकी हैं बात करें कीर्ती के लाइफ पार्टनर की तो ऐसे रूमर्स हैं कि वो म्यूजिक डाइरेक्टर अने रुद्ध रवी चंडर के साथ रिस्ते में हैं हलांकि कीर्ती की तरफ से इस रिस्ते पर कभी कुछ नहीं बोला गया नमबर 6 रस्मिका मंधाना नैशनल क्रस के नाम से जानी जाने वाली रस्मिका कुछी सालों में एक बहुत बड़ी एक्ट्रिस बनकर सामने आई हैं करनाटक के विराज पेट में जन्म लेने वाली रस्मिका की उम्र अभी 25 साल है 2016 में डेब्यू करने वाली रस्मिकाने चलो गीता गोविंदम और डियर कॉमरेड मुवी से सभी को अपनी खूबसूरती एक्टिंग और एक्स्प्रेशन से दीवाना बना लिया बात करने रस्मिका की पर्सनल लाइफ की तो उनकी पहली मुवी क्रिक पार्टी के कोई स्टार रक्सिस सेटी के साथ वो रिलेशनसिप में रही और दोनों ने सगाई भी कर ली थी लेकिन सगाई के बाद रस्मिका को ये एहसास हुआ कि अभी उनकी प्रसिद्धी सुरू ही हुई है और वो आगे चलकर बहुत बड़ी एक्ट्रिस बनने वाली हैं जिसके बाद रस्मिका ने ये साधी कैंसल करने का फैसला कर लिया जुलाई 2017 में की हुई इंगेजमेंट के बाद ये रिस्ता एक साल चला जिसके बाद रस्मिका ने ब्रेक अप कर लिया फिलहाल रस्मिका सिंगल है तरसा की उम्र 38 साल है और वो साउत के अलावा कुछ हिंदी फिल्मों में भी नजर आ चुकी है साल 2015 में तरसा ने अपने बॉइफ्रेंड वरुन मनियान से साधी करने का फैसला कर लिया था और दोनों ने इंगेजमेंट भी कर ली थी लेकिन इंगेजमेंट के बाद इन दोनों के रिष्ते में दरार आ गई और दोनों अलग-अलग हो गए नमबर फोर प्रनिता सुभास प्रनिता ने साध की तीन इंडेस्टी तमिल तेलगू और कंणर में सुपर हिट फिल्में दी हैं 28 वर्ष की प्रनिता का जन करनाटक के बैंगलॉर में हुआ था प्रनिता ने साल 2021 में साध के एक बिजनिसमेन नितिन राजू से साधी कर ली है नमबर थरी जिनेलिया डिसूजा जिनेलिया डिसूजा को कोन नहीं जानता साध सिनेमा हो या बॉलीवुड जिनेलिया बहुत ही फेमस एक्टरस हैं 34 बर्स ये इस एक्ट्रिस का जन मुंबई महराष्ट में हुआ था जिने लिए लंबे समय तक बॉलिवूड एक्टर रितेस देश्मुक के सार रिलेसंसिप में रही और फिर 2012 में दोनों ने साधी कर ली इन दोनों के दो बेटे हैं जिनका नाम रियान और राइल है 36 बर्स ये नैन तारा का जन बेंगलोर करनाटक में हुआ था साल 2003 से अपना एक्टिंग करियर सुरू करने वाली नैन तारा ने कई सुपर हिट फिल्में दी नैन तारा सबसे पहले एक्टर सिलम बर्सन के सार रिलेसंसिप में आई थी कुछ साल ये रिस्ता चलने के बाद दोनों का ब्रेक अप हो गया इसके बाद नैन तारा और प्रबुदेवा रिलेसंसिप में रहे पर क्योंकि प्रबुदेवा पहले से साधी सुदा थे तो ये रिस्ता भी ज़्यादा आगे नहीं जा सका साल 2015 में नैन तारा एक्टर विगनेश सिबम के सार रिलेसंसिप में आ गई और अभी भी वो दोनों रिलेसंसिप में है अमला पॉल अमला पॉल 29 बर्षी एक्ट्रिस हैं जिनका जन इरना कुलम किरला में हुआ था अमला ने मलयालम मूवी नील थमारा से अपना फिल्मी डेब्यू किया जिसके बाद वो कई तमिल तेलगू सुफरेट फिल्मों में नजर आई साथी वो एक तेलगू वेब सीरीज कुडी येद मैथे में भी दुरगा का करदार निभाच चुकी है साल 2010 में डायरेक्टर एल विजय की मूवी में काम करते हुए अमला और विजय एक दूसरे को पसंद करने लगे तिन साल एक दूसरे को डेट करने के बाद साल 2014 में दोनों ने साधी कर ली लेकिन इन दोनों की भी साधी ज्यादा न चल सकी और साल 2017 में दोनों का तलाग हो गया तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो से आपको काफी कुछ जानने को भी मिला होगा इन मेंसे कौन सी एक्टरस आपकी फैबरेट है हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही एक कमेंट हमारे चैनल के लिए भी करें दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो एंट तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पोंस जरूर दें अच्छी लगी तो लाइक, सेर और कमेंट करें हम हर एक कमेंट परते हैं और हर एक कमेंट हमारे लिए बहुत बैल्यू रखती है साथ है अगर आप हमसे इस्टाग्राम पर भी जोना चाते हैं तो जरूर फॉलो करें वीडियो एंट तक देखने के लिए थैंक्स हमारी हर अपडेट से जोड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके वेल आइकोन प्रेस कर लें चलिया फ्रेंट्स मिलते हैं अगले वीडियो में एक और इंट्रेस्टिंग स्टोरी के साथ